marble cake आपने खाया होगा, आज मैं एक chocolate marble cake ही बना रही हूँ एक ट्विस्ट के साथ।
सबसे पहले हम बादाम की पाउडर बनाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास है आधा कप बादाम। इन्हें बिना रोस्ट किए हम ऐसे ही इनकी पाउडर बना लेंगे एकदम बारीक। तो ये देखिए पाउडर तैयार हो गई है। केक में ऊपर से डालने के लिए भी हमें स्लाइस किए हुए बादाम चाहिए, तो कुछ बादाम मैं यहाँ पर स्लाइस कर रही हूँ। आप स्लाइस कर सकते हैं या फिर इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में कट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने स्लाइस कर लिए हैं बादाम। इन्हें मैं साइड में रख देती हूँ, यूज़ करेंगे हम केक के ऊपर। आज मैं केक में अंडा डाल रही हूँ। काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट की थी, तो दो अंडे यहाँ पर मैंने डाले हैं। साथ में जाएगी पिसी हुई चीनी, तो एक कप है, तो नॉर्मल मिठास होगी। अगर आपको और ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप दो से तीन टेबलस्पून और चीनी इसमें डालें। अब इसमें मैंने डाला है वनीला एसेंस और अंडा और चीनी हमें अच्छे से फेंटना है जब तक कि ये हल्के ना हो जाएं। तो इलेक्ट्रिक बीटर का मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप एक हैंड विस्क भी यूज़ कर सकते हैं। तो अंडा और चीनी अच्छे से हम फेंट लेंगे कुछ इस तरह से, और फिर इसमें जाएगी बादाम की पाउडर। बादाम की पाउडर में भी काफ़ी ऑयल होता है, इसलिए मैंने अलग से कुछ इसमें डाला नहीं है। फिर जाएगा इसमें मैदा, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा। आप अलग से फिर भी अगर इसमें तेल या घी डालना चाहते हैं तो वन फोर्थ कप इसमें तेल या घी आप ऐड कर सकते हैं शुरुआत में ही, जब हमने मैदा डाला उसके जस्ट पहले। अब यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल रही हूँ। आधा कप दूध यहाँ पर हमें चाहिए होगा। दूध डालने के बाद एकदम कम स्पीड पर हमें बैटर को मिलाना है बस, और उसके बाद इलेक्ट्रिक बीटर हमें यूज़ नहीं करना है। साथ ही मैं मैं प्रीहीट कर रही हूँ मेरी कढ़ाई, तो मैंने इसे रख दिया है गैस के ऊपर। अंदर नमक और एक स्टैंड मैंने रखा है। इसे प्रीहीट करेंगे मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए। अभी जो बैटर है इसकी साइड से हम इसे ऐसे स्क्रेप कर देंगे। तो अभी भी ये गाढ़ा है, इसमें थोड़ा सा दूध और डालने की ज़रूरत है। तो हमें एक मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर चाहिए। दूध डालने के बाद हम इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, इसे फेंटना नहीं है। अब इस बैटर में हमें मार्बल इफेक्ट ऐड करना है, तो बैटर में से थोड़ा सा मैं निकाल रही हूँ अलग एक बोल में, जिसमें मैं डालूंगी कोको पाउडर। तो इसमें गई दो टेबलस्पून कोको पाउडर। तो मार्बल इफेक्ट अच्छा आ जाएगा। सिंपल दो कलर्स यहाँ पर नज़र आएंगे और टेस्ट में चॉकलेट भी पता चलेगा। तो काफ़ी अच्छे लगते हैं मार्बल केक्स।
इसे भी हमें अच्छे से मिला लेना है। कट एंड फोल्ड मेथड जो बोलते हैं, यानी ज़ोर से फेंटना नहीं है, बस मिक्स करना है। यहाँ पर मैं सेवन इंच का केक मोल्ड यूज़ कर रही हूँ, स्क्वायर मोल्ड है। पार्चमेंट पेपर मैंने बेस पर लगाया है और साइड में ऑयल लगाया है। अब दोनों बैटर को मैं थोड़ा थोड़ा इसमें रैंडम डाल रही हूँ, ऐसा कोई पैटर्न नहीं है। आप अपने हिसाब से थोड़ा ये बैटर और थोड़ा पहले वाला बैटर डालें ताकि एक अच्छा मार्बल वाला इफेक्ट आ जाए। तो थोड़ा सा वाइट बैटर, थोड़ा सा ब्राउन बैटर, और आप देख सकते हैं कि बैटर अभी काफ़ी कम है मोल्ड में, पर केक पूरा फूलने के बाद कितना ऊपर उठ जाएगा। अब एक चाकू या फिर स्क्यूअर इस तरह से आप थोड़ा सा केक के बैटर में घुमाएं, इससे मार्बल इफेक्ट अच्छा हो जाएगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा इफेक्ट इसमें हो गया है। अब हम इसे बेक करेंगे, उसके पहले इसके ऊपर और बादाम डाल देते हैं। आमंड केक है, बादाम का हमारा केक है, तो बादाम इसमें भर के होने चाहिए। O T G एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पर दस मिनट प्रीहीट करके आप इस केक को बेक कर सकते हैं पैंतीस टू चालीस मिनट्स। और कढ़ाई प्रीहीट हमारी हो गई है। इसमें बेक करने के लिए पहले बीस मिनट तक मीडियम फ्लेम रखें और फिर फ्लेम लो करके तीस से पैंतीस मिनट इसे पकाएं। इसके बाद आप एक चाकू या फिर टूथपिक डालकर चेक करें, अगर बैटर गीला चिपक कर नहीं आता है मतलब केक बन गया है। इसे अब हम ठंडा होने देंगे, इतना ठंडा कि इसे हम केक मोल्ड से निकाल पाएँ। तो गुनगुना सा केक अभी हो गया है, इसे मैं मोल्ड से बाहर निकाल रही हूँ। तो बहुत ही अच्छा ये लग रहा है, बहुत टेम्पटिंग लग रहा है और देखिए मार्बल इफेक्ट भी बहुत अच्छा इसमें आया है। तो बस इसके बाद इसके पीसेस कट करेंगे। इसे मैं एक एयर टाइट डब्बे में बंद करके रखूँगी। दो से तीन दिन ठंडे वेदर में ये फ्रिज के बाहर भी चल जाएगा। पर अगर आपके यहाँ पर मौसम बहुत ज़्यादा गर्म है जब आप ये केक बना रहे हैं तो इसे आप रेफ्रिजरेटर में रखें और सर्व करने से पहले हल्का सा आप इसे माइक्रोवेव कर सकते हैं। ऐसा करने से रेफ्रिजरेटर में जो थोड़ा सा केक कड़क हो जाता है वो नरम हो जाता है। मेरे बेटे को केक्स बहुत पसंद है, स्पेशली इस तरह के जिसमें चॉकलेट कहीं ना कहीं आ जाती है, तो ये उसके लिए ख़ास है। साथ ही में मैं थोड़ा सा शेयर भी करूँगी हमारे कुछ फ्रेंड्स के साथ। तो देखिए कितना सुंदर ये केक लग रहा है, मार्बल इफेक्ट भी बढ़िया आया है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा है और बहुत ही टेस्टी बना है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करके देखें।